दोस्तों, आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा, कल मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी। अब देखो, उस वीडियो में मैंने आपको एक iOS के डेप्थ वॉलपेपर फीचर के बारे में बताया था। अब उस वीडियो में कुछ लोगों का कमेंट आ रहा है कि हमारे फ़ोन में ये वाली ट्रिक वर्क नहीं कर रही है। तो आज की इस वीडियो में हम उसी के अपग्रेड फीचर के बारे में बात करने वाले हैं। उसमें मैंने आपको कुछ फीचर्स बताए थे कल वाली वीडियो में, बट इस वीडियो में आपको डिफरेंट टाइप के न्यू फीचर्स बताने वाला हूँ। एंड यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन में डायनेमिक आइलैंड भी देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से। एंड यहाँ पे कुछ ऐसे फीचर्स यानी वॉलपेपर को अप्लाई कर सकते हो, स्टैंड बाई मोड वाला फीचर देखने को मिलेगा एंड आपको यहाँ पे फोकस मोड भी देखने को मिलेगा। एंड इन सभी फीचर्स को अप्लाई करने के लिए आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा, तो कंप्लीट वीडियो को एंड तक वॉच करना। अगर आप अपने फ़ोन में किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस में नारुतो एनिमे का सेटअप अप्लाई करना चाहते हो तो आई बटन में आपको वीडियो मिलेगी, जाके वॉच कर सकते हो। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, सबसे पहले बात करते हैं हम लॉक स्क्रीन के बारे में, क्योंकि लॉक स्क्रीन आपको कुछ ऐसी देखने को मिलती है। यहाँ पे आप ऑन करोगे तो आपके सामने एक डायनेमिक आइलैंड में ऐसा एनिमेशन क्रिएट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा एनिमेशन है एंड इसको आप डिफरेंट टाइप से भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पे कुछ ऐसे विजिट देखने को मिलती है एंड कुछ आपको यहाँ पे आइकन्स देखने को मिलते हैं, इनको भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड में स्वाइप डाउन करते हो तो आपको स्टैंड बाई मोड वाला फीचर देखने को मिलता है, जिसको आप ऑन कर लेना एंड यहाँ पे फोकस मोड देखने को मिलता है, यहाँ पे टैप करके इनेबल कर सकते हो। अगर आपको और भी कस्टमाइज़ करना है तो यहाँ पे देखो विजिट आपको देखने को मिलती है, इसके ऊपर टैप करके रखना। टैप करने के बाद फर्स्ट नंबर पे आपको डेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब देखो डेट वाले ऑप्शन में आपको काफ़ी सारी न्यू फॉन्ट देखने को मिलती है, जिसको आप इजीली अप्लाई कर सकते हो, कलर आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। एंड ये वाला फीचर ही आपको सेम टाइम में भी देखने को मिलता है एंड विजिट आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज कर पाओगे, बट पासवर्ड डालना पड़ेगा तभी आपके सामने ये विजिट वाला ऑप्शन इनेबल होगा। उसके बाद नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं, जो कि आपको देखने को मिलता है वॉलपेपर का। अभी देखो मैंने आपको बताया था डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे, तो फर्स्ट वाला कुछ ऐसा देखने को मिलेगा एंड सेकंड आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। एंड काफ़ी सारे न्यू वॉलपेपर्स है, यहाँ पे आप देख सकते हो, अमेजिंग आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। तो जो भी आपको पसंद आता है सिंपल उसको ऑन कर सकते हो। डेप्थ इफेक्ट वाले वॉलपेपर भी अवेलेबल है। अब यहाँ पे देखो iOS का एक डिफरेंट वॉलपेपर फीचर है, इसको ऑन करना। ऑन करने के बाद कुछ ऐसे वॉलपेपर देखने को मिलते हैं जो कि iOS के वॉलपेपर्स है। अब देखो आपको यहाँ पे एक फीचर और देखने को मिलता है सिलेक्ट वॉलपेपर का, इसको मैंने ऑफ किया एंड यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ अप्लाई वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलता है। अभी देखो होम स्क्रीन में आपको जो भी वॉलपेपर आपने ऐड कर रखा है, अगर उसको आप लॉक स्क्रीन में अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई डेस्कटॉप वॉलपेपर के ऊपर क्लिक कर देना एंड यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलता है इंसर्ट वॉलपेपर एंड यहाँ पे फोल्डर वॉलपेपर। फोल्डर वॉलपेपर अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे देखो मेंशन किया गया है, ये वाला फोल्डर आपको क्रिएट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो Z Z I C A L के नाम से आपको देखने को मिलता है, तो ये वाला फोल्डर आप क्रिएट करना एंड उसमें P N G and J P G image को ऐड कर देना। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने काफ़ी सारी न्यू विजिट अप्लाई कर रखी, यानी वॉलपेपर अप्लाई कर रखे हैं, जो कि काफ़ी अच्छे वॉलपेपर है। स्पाइडरमैन वाले वॉलपेपर भी देखने को मिलते हैं।
अब देखो और कस्टमाइज़ करना है, टैप करके रखना, यहाँ पे वापस से क्लिक करना, यहाँ पे वॉलपेपर वाले ऑप्शन के ऊपर अदर में आपको यहाँ पे डेप्थ इफेक्ट देखने को मिलता है, लाइव वेदर इफेक्ट देखने को मिलता है, blur and always on display वाला फीचर भी देखने को मिलता है, स्टैंड बाय मोड वाला फीचर देखने को मिलता है, साथ ही फोकस मोड देखने को मिलता है। एंड डायनेमिक आइलैंड को ऑन करना है तो यहाँ पे देखो नीचे आपको फीचर दिया जाता है डायनेमिक आइलैंड का, इसको ऑन कर लेना। अब यहाँ पे देखो क्लिक करना एंड यहाँ पे कुछ इफेक्ट आप ऑन कर सकते हो। बस इतने ही आपको फीचर देखने को मिलते हैं, ज़्यादा कुछ खास फीचर्स नहीं है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं होम स्क्रीन के बारे में। तो होम स्क्रीन में आपको डायनेमिक आइलैंड देखने को नहीं मिलेगा, कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं, एक डिफरेंट विजिट देखने को मिल जाती है जो कि डिफरेंट म्यूजिक प्लेयर के साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आइकन्स देख सकते हो, आइकन्स में ज़्यादा चेंज नहीं है, HyperOS के कुछ आइकन्स देखने को मिलेंगे, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। अब यहाँ पे जो कंट्रोल पैनल है वो आपको प्योर HyperOS का जैसा देखने को मिलता है। अब देखो कल मैंने आपको बताया था HyperOS एंड iOS थोड़ा सा आपको सिमिलर देखने को मिलता है। एंड कंट्रोल पैनल आप देख सकते हो कुछ ऐसा टॉगल्स के साथ देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है। एंड टॉप में आप स्टेटस बार देख सकते हो एंड जो आपको सेटिंग यूआई का आइकन देखने को मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है। अब इन सभी को अप्लाई करने के लिए थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो। अब देखो अगर आपके सामने ये वाली थीम डाउनलोड हो जाएगी, वैसे तो अगर अप्लाई नहीं होती यानी डाउनलोड नहीं होती है तो आप ये वाला क्रिएटर का नेम देखने को मिलता है, इसको सर्च कर लेना। बट अगर आप ये वाली थीम भी डाउनलोड करते हो तो आपके सामने ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप इसको अप्लाई कर लेना। अप्लाई करने के बाद अप्लाई करने के बाद my account में जाना, लॉक स्टाइल के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे कस्टमाइज का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना। आप देखो मैंने आपको बताया था पासवर्ड डालना पड़ेगा, तो ये वाला पासवर्ड आपको डालना है। एक डिफरेंट पासवर्ड है तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला पासवर्ड आप जैसे टाइप करोगे एंड सभी लेटर्स आपको यहाँ पे कैपिटल रखना है, स्मॉल नहीं रखना है। इसको आप ओके कर देना एंड स्पेस क्रिएट मत करना। अब देखो यहाँ पे मैंने ओके कर दिया। ओके करने के बाद जो भी आप फीचर्स लॉक स्क्रीन में भी अप्लाई कर सकते हो एंड यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हो, कंप्लीट अप्लाई हो जाएंगे। एंड वॉलपेपर को अप्लाई करना मैंने आपको बता दिया। तो बस फिलहाल वीडियो में इतने ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और डिफरेंट टाइप के टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।